Drishti IAS के audio article programme में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द हिंदू में प्रकाशित लेख keeping the peace on India China border tension और द इंडियन एक्सप्रेस में छपे लेख US ready willing to mediate Trump on raging India China border dispute के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह audio article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। भारत चीन सीमा विवाद। बीते कुछ सप्ताह से भारत और चीन के बीच सीमा विवाद एक बार फिर सुर्खियों में है। पाँच से छह मई के बीच Pangong Tso झील के उत्तरी किनारे और नौ मई को उत्तरी sikkim के Naku La में दोनों सेनाओं के बीच झड़प की वारदात सामने आई थी। इसके बाद भी इस तरह की वारदातों में कमी नहीं आई। कभी Pangong Tso के उत्तरी किनारे पर स्थित गालवान घाटी में तो कभी चांग चेनमो नदी घाटी और Demchok में दोनों सेनाओं के बीच आमना सामना जैसी खबरें आईं। LAC के आसपास के क्षेत्रों, खासकर उत्तराखंड के सेंट्रल सेक्टर में फौजी गतिविधियों में वृद्धि की भी खबरें आती रहीं। इतना ही नहीं, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने अपनी सेना को राष्ट्र की रक्षा के लिए तैयार रहने के भी निर्देश दे दिए थे, जिसे एक तरह से युद्ध का संकेत माना जाने लगा। इस तनातनी के बीच अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारत चीन सीमा विवाद पर मध्यस्थता करने की पेशकश की, जिसे चीन ने साफ तौर पर नकार दिया। चीन का कहना है कि चीन और भारत के बीच मध्यस्थता के लिए किसी तीसरे पक्ष की आवश्यकता नहीं है, जबकि भारतीय पक्ष का कहना है कि भारत चीन के साथ सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति बनाए रखने के उद्देश्य को पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध है। साथ ही राष्ट्र की संप्रभुता और राष्ट्रीय सुरक्षा सुनिश्चित करने के दृढ़ संकल्प को पूरा करने की दिशा में भी भारत अग्रसर है। भारतीय सैनिकों ने सीमा प्रबंधन के प्रति काफी जिम्मेदारी भरा रुख अख्तियार किया है। ऐसा पहली बार नहीं है जब दोनों देशों के बीच सीमा को लेकर कोई विवाद देखने को मिल रहा है। पहले भी दोनों देश कई बार ऐसे विवादों में उलझ चुके हैं। ऐसे में सवाल है कि आखिर इन विवादों के पीछे की पृष्ठभूमि क्या है? भारत और चीन के बीच हो रहे सीमा विवाद की क्या वजहें हैं? ऐसे कौन-कौन से क्षेत्र हैं जहां दोनों देशों के बीच सीमा को लेकर झड़प होती रहती है? इन विवादों के इतर ऐसे कौन-कौन से क्षेत्र हैं जहां दोनों देशों के मध्य सहयोगात्मक रिश्ता है? विवादों के समाधान की क्या कुछ रणनीति होनी चाहिए? आइए विचार करते हैं। सबसे पहले फौरी नजर डालते हैं भारत चीन संबंधों की पृष्ठभूमि पर। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के स्वतंत्र होने और उन्नीस सौ उनचास में चीन में कुओमिन्तांग सरकार के पतन के बाद माओत्से तुंग के नेतृत्व में साम्यवादी सरकार की स्थापना के साथ ही दोनों देशों के बीच संबंधों की एक नई शुरुआत हुई थी। भारत ही ऐसा पहला गैर साम्यवादी देश था जिसने चीन को राजनीतिक मान्यता दिलाने में मदद की और संयुक्त राष्ट्र संघ में उसे मान्यता दिलाने की भी कोशिश की। इससे दोनों देशों के संबंधों में प्रगाढ़ता आई। उन्नीस सौ चौवन में भारत एवं चीन के मध्य पंचशील समझौता हुआ था और उसी वर्ष चीन के तत्कालीन प्रधानमंत्री चाऊ एन लाई भारत आए थे। इसके बाद 1955 में तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू चीन की यात्रा पर गए, जिससे दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंधों को एक नई ऊर्जा मिली। 1955 में बांडुंग सम्मेलन में दोनों देशों ने एक दूसरे को पूर्ण सहयोग दिया। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक रहा, लेकिन जैसे ही साल उन्नीस सौ सत्तावन की शुरुआत हुई, दोनों देशों के हिंदी चीनी भाई भाई सरीखे संबंधों में दरार आने लगी। इस दरार की वजह सीमा विवाद और तिब्बत समस्या थे। भारत ने उन्नीस सौ चौवन में हुए पंचशील समझौते में चीन के तिब्बत पर अधिकार को स्वीकार कर लिया था, किंतु तिब्बत में चीनी प्रशासन के दमन का समर्थन भारत सरकार नहीं कर सकी और इसी के साथ दोनों देशों के बीच संबंधों में खटास आनी शुरू हो गई। 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को भारत के उत्तर पश्चिमी सीमांत क्षेत्र में लद्दाख की सीमा पर आक्रमण कर चीन ने जम्मू कश्मीर के कुछ क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। दलाई लामा को शरण देने का कारण तो इस युद्ध का एक बहाना मात्र था। चीन इस आक्रमण के ज़रिए अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना चाहता था और भारत को कमज़ोर साबित करना चाहता था। इसके बाद 1965 एवं 1971 के भारत पाक युद्ध में भी उसने पीछे से पाकिस्तान का साथ देकर अपने इरादे ज़ाहिर कर दिए थे। इसके बाद दोनों देशों के बीच कई स्तरों पर संबंधों को सुधारने के प्रयास किए गए, लेकिन चीन का रवैया भारत के प्रति कभी भी सकारात्मक नहीं रहा। चीन दक्षिण एशिया में भारतीय प्रभाव को कम करने के दृष्टिकोण से पाकिस्तान के साथ सैन्य साझेदारी को नए आयाम तक पहुँचाने के साथ साथ भारत के अन्य पड़ोसियों, मसलन श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार और नेपाल के साथ भी सैन्य सहयोग बढ़ा रहा है। इसके अलावा चीन ने कई बार sikkim और अरुणाचल प्रदेश को अपना हिस्सा कहने की भी कोशिश की। तो आइए रुख करते हैं सालों पुराने भारत चीन सीमा विवाद की तरफ़। दुनिया भर में मौजूदा वक्त में जितने भी सीमा विवाद हैं, उनमें से अधिकतर ब्रितानी विरासत की देन है। ब्रिटेन को जब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद साम्राज्य के विघटन का एहसास होने लगा तो उसने अनिश्चित सीमाओं के साथ राष्ट्रों को अपने चंगुल से मुक्त करना शुरू कर दिया था। स्वतंत्र हुए राष्ट्रों में केवल राजनीतिक स्तर पर ताकतों का डीकोलोनाइजेशन हुआ था, मानचित्रों का नहीं। वेनेजुएला गुयाना सीमा पर विवाद, डुरंड रेखा के मुद्दे पर अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बीच असहमति, काला पानी त्रिकोण विवाद, रोहिंग्याओं को लेकर म्यांमार बांग्लादेश का झगड़ा।
Israel Palestine legacy conflict, Cyprus को लेकर ग्रीस और तुर्की के बीच सहमति न होना, मलेशिया और फिलीपींस के बीच टेरिटोरियल डिस्प्यूट और भारत पाकिस्तान विभाजन के बाद के मतभेद और मैकमोहन रेखा को लेकर भारत और चीन के बीच जारी गतिरोध औपनिवेशिक विरासत में मिले विवादों के उदाहरण हैं। वास्तविक नियंत्रण रेखा के साथ वाले उन क्षेत्रों में फेस ऑफ और स्टैंड ऑफ की स्थिति पैदा होती रहती है, जहाँ भारत और चीन दोनों ही लाइन पर दावा करते हैं। इसका सबसे अहम कारण है LAC का अभी तक सीमांकन न हो पाना। भारत और चीन के बीच इस विवादित सीमा को दरअसल LAC यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है। गौरतलब है कि चीन और भारत एक दूसरे के साथ लगभग 3488 किलोमीटर की लंबी सीमा साझा करते हैं। भारत LAC की लंबाई 3488 किलोमीटर होने का दावा करता है, लेकिन चीन इसे लगभग 2000 किलोमीटर ही मानता है। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, sikkim और अरुणाचल प्रदेश ऐसे राज्य एवं लद्दाख ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिनकी सीमा चीन से लगती है। ये तीन सेक्टर्स में बटे हुए हैं। वेस्टर्न सेक्टर यानी लद्दाख, मिडिल सेक्टर यानी हिमाचल प्रदेश एवं उत्तराखंड और ईस्टर्न सेक्टर यानी sikkim और अरुणाचल प्रदेश। कई इलाकों को लेकर विवाद के चलते दोनों देशों के बीच अभी तक सीमांकन नहीं हो पाया है। अपने राजनीतिक मंसूबों को पूरा करने के इरादे से चीन ने उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई के बाद से ही लद्दाख के सामरिक दृष्टि से अहम उन इलाकों पर कब्जा बनाए रखा जो उसे अक्साई चिन और एन एच टू वन नाइन तक पहुंचने से रोकते थे। तो आइए जानते हैं दोनों देशों के बीच के लद्दाख वाले विवादित क्षेत्र के सामरिक महत्व के बारे में। भारत के उत्तर में लद्दाख की अवस्थिति है। दुनिया की सबसे ऊंची खारे पानी की झील के रूप में जानी जाने वाली Pangong Tso झील लद्दाख में ही स्थित है। इस झील का एक तिहाई हिस्सा भारत जबकि दो तिहाई हिस्सा चीन के नियंत्रण में आता है। भारत के नियंत्रण में इसका 45 किलोमीटर का पश्चिम भाग जबकि शेष चीन के नियंत्रण में आता है। Pangong Tso दरअसल चुशुल के रास्ते में पड़ता है और LAC इसी झील से होकर गुजरती है। चुशुल एक गांव है जो बॉर्डर से 15 मील दूर है। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चीन ने इसी चुशुल में बड़ा हमला किया था। चुशुल घाटी के दक्षिण पूर्व प्रवेश पर स्थित रेजांगला दर्रे में भारतीय सेना ने चीनी सेना का डटकर सामना किया था, जिसमें कई जवान शहीद हुए थे। भारत और चीन के संबंधों में सीमा को लेकर चल रही मौजूदा तनातनी के बीच चीन इस चुशुल अप्रोच का उपयोग भारत में घुसने के लिए कर सकता है। Pangong Tso के उत्तरी किनारे पर कई छोटी छोटी पहाड़ियां हैं, जिन्हें फिंगर्स कहा जाता है। भारत के नियंत्रण में फिंगर चार तक का इलाका आता है, लेकिन LAC पर सीरीजब तक फिंगर आठ तक भारतीय सैनिक गश्त करते रहे हैं। फिंगर आठ पर चीन की चौकी है, लेकिन वह फिंगर दो तक के इलाके पर अपना दावा करता है। इतना ही नहीं, चीन ने 1999 में कारगिल युद्ध के दौरान फिंगर पाँच तक अपनी सड़क बना ली थी। पूर्वी लद्दाख में भारत ने बीते साल दुर्बुक श्योक दौलत बेग ओल्डी यानी डीबीओ सड़क के निर्माण को पूरा कर लिया था। यह सड़क लेह को karakoram दर्रे से जोड़ती है। 16,000 फीट पर भारत ने डीबीओ में एक हवाई पट्टी का भी निर्माण करवाया है। सियाचिन ग्लेशियर के पूरब में सब सेक्टर नॉर्थ है। यह एकमात्र ऐसा इलाका है जिससे होकर भारत से सीधे अक्साई चिन पहुंचा जा सकता है। भारत ने 2007 में सब सेक्टर नॉर्थ तक दो सड़कों के निर्माण का काम शुरू किया था। पहली सड़क नुब्रा नदी घाटी में सोसोमा से शुरू होकर सासर ला दर्रे से गुजरती है, जबकि दूसरी सड़क श्योक नदी घाटी के साथ साथ दुर्बुक से शुरू होकर मुर्गो और देसपांग से होकर जाती है। यह सड़क श्योक नदी घाटी की पहाड़ियों से होती हुई LAC के समानांतर चलती हुई मुर्गो तक जाती है। गौरतलब है कि श्योक और गालवान नदियों का संगम LAC से मात्र पाँच किलोमीटर की दूरी पर है। अक्साई चिन तक पहुंचने का दूसरा रास्ता चांग चेनमो नदी घाटी से होकर जाता है, जिसके अंतिम छोर में हॉट स्प्रिंग चौकी है। इस इलाके में चांग चेनमो नदी के समानांतर लुकुंग से शुरू होते हुए फोब्रांग मार्सिमिक ला के जरिए एक सड़क बनाई गई है। यहाँ से एक सड़क फोब्रांग से निकलकर अनेला दर्रे की तरफ जाती है। यह दर्रा साल भर खुला रहता है। इसके अलावा सिंधु घाटी के नगारी में चीन का फौजी अड्डा है, जहां एक एयरफील्ड भी है। N H two one nine Nagari से ही होकर गुजरता है। यह Demchok से मात्र 50 किलोमीटर की दूरी पर है। ऐसे में सवाल है कि मौजूदा विवाद को सुलझाने के लिए दोनों देशों को क्या करना चाहिए। दरअसल कुछ बाहरी मामलों ने भी दोनों देशों के बीच पनपे हालिया तनाव को बढ़ाने में योगदान दिया है। चीन और अमेरिका के बीच डेढ़ साल से जारी ट्रेड वॉर, हांगकांग में विद्रोही गतिविधियां और अब कोरोना वायरस के आतंक ने लगभग शीत युद्ध जैसी शक्ल अख्तियार कर ली थी। बीते कई सालों से भारत के व्यापारिक रिश्ते अमेरिका और चीन दोनों के साथ काफ़ी अच्छे रहे हैं, लेकिन दुनिया की नंबर एक बनने की होड़ से अमेरिका चीन के बीच पैदा हुई कटुता का शिकार एक हद तक भारत भी हुआ है। 2017 में हुई डोकलाम जैसी स्थिति फिर से न पनप जाए, इसके लिए दोनों देशों के बीच अब राजनयिक और राजनीतिक स्तर पर पहल की जरूरत है। बार बार के सीमा विवाद से बचने के लिए यह भी जरूरी हो गया है कि भारत और चीन आपसी सीमा को अब स्थायी रूप देने के लिए सकारात्मक रुख अपनाएं। अपने सीमा विवाद को किनारे करते हुए दोनों देशों को आपसी सौहार्द बढ़ाने की दिशा में काम करना चाहिए, ताकि व्यापारिक और सांस्कृतिक रिश्ते में कोई दरार ना आए। ब्रिगेड कमांडरों के बीच होने वाली फ्लैग मीटिंग अभी तक दोनों देशों के बीच होने वाले गतिरोध की स्थिति को समाप्त करने में सफल नहीं हो पाई। ऐसे में दोनों पक्षों के लिए तत्काल प्राथमिकता मौजूदा चैनलों का उपयोग करना और विवाद के मद्देनज़र उठाए गए कदमों को वापस लेना है।
इसके अलावा दोनों देशों को एक दूसरे के दावों को बेहतर ढंग से समझने और सीमा विवाद जैसी गतिविधियों पर काबू पाने की दिशा में एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग जैसी कोशिशें अख्तियार करनी चाहिए। साथ ही पारस्परिक रूप से लाभकारी सहयोग को गति देने की दिशा में भारत और चीन दोनों को ही अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्तर पर समन्वय को बढ़ाने पर बल देना चाहिए। इसके लिए दोनों देशों को आपसी मतभेदों का उचित प्रबंधन करना होगा। ऐसे में देखते हैं कि क्या हो आगे की राह। चीन और भारत दोनों को ही पता है कि किसी भी तरह के सीमा विवाद का हल युद्ध नहीं बल्कि एक ऑर्डिनरी एडजस्टमेंट ही है। इस समायोजन के साथ ही दोनों देशों को LAC का उपयोग करना होगा। केवल समझौता ही ऐसा कदम है जो LAC पर मतभेद को खत्म कर सकता है। आगामी समय में किसी भी तरह के सीमा विवाद से बचने के लिए जरूरी है कि दोनों देशों के बीच की सीमाओं को परिभाषित किया जाए और उनका सीमांकन और परिसीमन किया जाए। मौजूदा वक्त में पूरा विश्व कोरोना महामारी के प्रकोप से जूझ रहा है। कई देशों की स्वास्थ्य एवं आर्थिक व्यवस्थाएँ पूरी तरह से चरमरा रही हैं। भारत की स्थिति भी कोरोना से काफी बदहाल हो गई है। ऐसे में जरूरी है कि सभी देश आपसी सौहार्द को बरकरार रखते हुए कोरोना के खिलाफ लड़ाई में एक दूसरे की यथासंभव मदद करें। इस दिशा में भारत और चीन को भी चाहिए कि वे मौजूदा रणनीतिक अंतर को कम करें, आपसी मतभेदों को कम करने की दिशा में काम करें ताकि आपसी संबंधों को और बेहतर बनाया जा सके। तो आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। भारत और चीन के बीच सीमा विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। वर्तमान परिदृश्य के आलोक में इस विवाद के अहम कारणों पर चर्चा कीजिए। मौजूदा विवादित क्षेत्र दोनों देशों के लिए किस तरह सामरिक रूप से अहम है, इस बात की भी पुष्टि कीजिए।